Press the bell icon of the Epaathshaala channel and never miss another update. So welcome back student, this is your Vijay here और चैप्टर थर्ड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्लास 11th की ज्योग्राफी का ये चैप्टर थर्ड है, जिसे आप हिंदी में पृथ्वी के आंतरिक भाग बोलते हैं और इंग्लिश के अंदर हम इसे interior part of the earth surface बोलते हैं। तो यहाँ पे हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन MCQ से रिलेटेड इस वीडियो के अंदर जानेंगे। मेरा नाम विजय है और आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस वीडियो में। तो सबसे पहला क्वेश्चन अगर हम देखें कि जितनी भी हमारी क्या कहते हैं वोल्केनिक एक्टिविटीज़ होती है वो सिस्मोग्राफिक वेव्स के द्वारा हम नापते हैं। तो यानी कि अगर धरती के अंदर जिस भी प्रकार के कंपन होते हैं उनको अगर हमने भूकंपीय तरंगों का नाम दिया गया है तो उसको कितने कैटेगरी में उसे डिवाइड किया गया है। बहुत से बच्चों की कहीं ना कहीं मिथ थी, that is why इसका पहला क्वेश्चन मैंने यही रखा है। क्वेश्चन नंबर 1 में ये बताने की कोशिश करी गई है कि धरती के भागों में जो भी कंपन पैदा होती हैं, जो वो वेव्स पैदा होती है, एक्चुअली साइंटिस्ट ने उनको तीन प्रकार से रखा हुआ है। जैसे आप हिंदी में अगर आप देखें तो भूगर्भिक तरंगों को हमने दो प्रकार से, that mean जैसे आप पी वेव्स या एस वेव्स के नाम से जानते हैं, और दूसरी वेव जो होती है वो सरफेस वेव्स ही कहलाती है। होती वो दो प्रकार की है, लेकिन टोटल जो तरंगे हमें भूगर्भिक तरंगे हमें देखने को मिलती है, सिस्मो वेव्स हमें देखने को मिलती है, वो हमें तीन प्रकार की ही देखने को मिलती है। That means P waves, अगर आपको इसको और डिटेल्स में समझना है तो ये कुछ इस प्रकार की आपको दिखाई देंगी कि यहाँ पे the back and the forth motion produce P waves travel. P waves travel बिल्कुल सीधी सीधी होती है, पर ये बहुत स्लोली स्लोली होती है इंटरनल पार्ट में, जिससे हमें पता चलता है कि भूकंप आने वाला है। एस वेव्स जो होती है कुछ स्नेक्स टाइप में होती है, कुछ ups and downs, ups and downs, ups and downs इस तरीके से होती है ये वेव्स। उसके बाद ये दोनों की दोनों वेव्स सरफेस वेव्स ही कहलाती हैं। That is why एक वेव्स को हम लव वेव्स बोलते हैं, यानी कि ये सीधा सीधा तो चलती है लेकिन बाद में ये इस तरफ या उस तरफ, इस तरफ या उस तरफ ऐसे होती रहती है, इसलिए हम लव वेव्स बोलते हैं। और दूसरी ये जो वेव्स है ना, ये एक ही टाइप में ही सर्कुलेट होती रहती है, होती रहती है, कभी ये उधर जाती है कभी इधर जाती है, और साथ साथ में ऐसे भी सरफेस में ही घूमती रहती है। सो that is why यहाँ पे तीन प्रकार के वेव्स को बताया गया है। क्वेश्चन नंबर सेकंड की अगर बात करें कि which waves can not pass through the liquid material. अब क्योंकि तीन प्रकार की वेव्स होती हैं, तरंगे होती हैं जो धरती के अंदर एक्टिविटीज़ को बताती हैं और उससे हमें पता चलता है कि भूकंप किस टाइप का आया है, धरती के किस स्तर में गया था भूकंप ये। तो यहाँ से एक वेव्स ऐसी होती हैं, पी वेव्स को प्राइमरी वेव्स बोलते हैं, एस वेव्स को सेकेंडरी वेव्स बोलते हैं, और एल और आर जो वेव्स थी उन्हें हम सरफेस वेव्स बोलते हैं।
इसीलिए वेव्स तीन प्रकार की होती हैं। लेकिन इनमें से कौन सी ऐसी वेव्स हैं जो सही मायने में पानी के अंदर यानी कि लिक्विड फॉर्म के अंदर सही तरीके से मापी नहीं जा सकती है? तो उसका सही आंसर है सेकेंडरी वेव, ठीक है ना, इसे माध्यमिक तरंगे भी बोलते हैं हिंदी के अंदर। क्वेश्चन नंबर थर्ड की अगर बात कर लें हम, तो क्वेश्चन नंबर थर्ड के अंदर ये बताया हुआ है कि अगर आपको ऐसी पृथ्वी के इंटरनल पार्ट के बारे में अगर जानना है तो इंटरनल पार्ट के अंदर ऐसी कौन सी चीज़ें जो हमें जानकारी नहीं दे पाती है। That means पृथ्वी के अंदर जो भी एक्टिविटी हो रही है पृथ्वी के इंटरनल पार्ट में यानी कि इनर पार्ट के अंदर जो भी एक्टिविटी हो रही है वो हमें पता चलती है। इनमें से तीन ऑप्शन बिल्कुल सही है, लेकिन एक ऑप्शन जो है वो गलत है। तो उनमें से कौन सा ऑप्शन गलत है जो सही मायने में हमें बताना है। कहने का मतलब ये है कि इंटरनल पार्ट के अंदर, पृथ्वी के इंटरनल पार्ट में जो अर्थ सरफेस होता है उससे एक्टिविटीज़ होती रहती हैं और उससे हमें पता चल जाता है। लेकिन इनमें से ऐसी कौन सी जानकारी है जो प्रत्यक्ष नहीं है यानी कि डायरेक्ट नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर जो है वो है अर्थक्वेक वेव्स, ठीक है ना। Which of the following is the direct source of the information about the internal part of the earth, यानी कि धरती के अंदर की जानकारी बताने के लिए हमें अर्थक्वेक वेव्स जो होती हैं उससे ही हमें पता चलता है कि धरती के अंदर वाले पार्ट में क्या हो रहा है, जिससे आप एस वेव्स, पी वेव्स और सरफेस वेव्स के नाम से भी जानते हैं। ओके, तो ये आपको फोकस करना ज़रूरी था। तीन प्रकार की वेव्स होती हैं और धरती के आंतरिक पार्ट के बारे में जानकारी हमें यही देती हैं, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए मैंने आपको डायग्राम भी बना के दिखा दिया कि three type of seismic waves होती हैं जो बताती हैं कि जो अर्थ का अर्थक्वेक का डायरेक्शन था वो किस प्रकार का गया था। ओके, उसके बाद बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्थ की। Which of the following is indirect source of the information about the interior part of the earth? That means अभी हमने डायरेक्ट पूछा था, डायरेक्ट के लिए तो हमें अर्थक्वेक से पता चलता है, लेकिन अगर हमें इनडायरेक्ट सोर्स की बात करनी है तो इनडायरेक्ट सोर्स के लिए साइंटिस्ट ने बताया है कि आप किस तरीके से अर्थ के इनडायरेक्ट सोर्स से, यानी कि पृथ्वी के ऊपरी पार्ट पे जो भी एक्टिविटीज़ हो रही है वो इनडायरेक्ट सोर्स हो गया, जिससे हमें धरती के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है कि धरती के अंदर क्या एक्टिविटी चल रही है। That means उनमें से एक माइनिंग एक्टिविटी है। माइनिंग एक्टिविटी ऐसी एक्टिविटी है जिससे हमें पता चल जाता है कि धरती के इंटीरियर पार्ट के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, इसलिए हमें पता चलता है कि यहाँ पे माइनिंग करनी ज़रूरी होती है। इसलिए इसका सही आंसर जो है वो ए है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की बात कर लेते हैं, which type is not a volcanoes. That means एक प्रकार का ज्वालामुखी कौन सा नहीं है। ज्वालामुखी के कई प्रकार होते हैं, हालांकि वो चार प्रकार का ज्वालामुखी होते हैं।
लेकिन आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ज्वालामुखी नहीं है। तो भाई वॉल्केनो तो सभी में लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, मैंने हिंदी में भी इसे बताया हुआ है। ढाल मिश्रित और उसके बाद कुंड, ये तीन प्रकार की बता रखे, लेकिन मेंटर और कोल एक प्रकार की ज्वालामुखी नहीं है। हमारे पास साइंटिस्ट ने चार प्रकार के ज्वालामुखी को बहुत ही अच्छे तरीके से डिस्क्राइब किया हुआ है। हमने इस चैप्टर के ऊपर वीडियो भी बनाई है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यू आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेटेड है और अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज चाहिए तो वो भी आपको ज़रूर मिलेगी, बस आपको कमेंट करना है इन क्वेश्चंस के आंसर्स का जो मैं इनमें पूछूंगा भी, और साथ में अगर आपको चाहिए तो भी आप कमेंट ज़रूर करिएगा। तो इसका सही आंसर जो है वो सी है। मेंटल और कोर कोई वॉल्केनो नहीं है, ज्वालामुखी नहीं है, असल में वो पृथ्वी के हिस्से सतह हैं। ठीक है, तो ज्वालामुखी आप देख सकते हैं चार प्रकार के स्क्रीन में आपको सामने दिखाई दे रहे होंगे। क्वेश्चन नंबर 6 की बात कर लेते हैं। Which one of the following describe the lithosphere. Lithosphere स्थल मंडल को कहा जाता है और स्थल मंडल को डिस्क्राइब करने के लिए सही चीज क्या है? Upper and the middle mantle, crust and the upper mantle, crust and the core या मेंटल एंड the core. अगर आपको इनमें अगर सही तरीके से पता करना है तो आपको पता होना चाहिए कि मेंटल कौन सा होता है, कोर कौन सा होता है, है ना, क्रस्ट कौन सा होता है, वो आपको पता करना ज़रूरी है। असल में मेंटल होता है तो अपर मेंटल कौन सा है, इनर मेंटल कौन सा है, कोर होता है तो इनर कोर कौन सा है, आउटर कोर कौन सा है। तो इसके लिए आपको जानना ज़रूरी है इस डायग्राम के अकॉर्डिंग। तो साइंटिस्ट ने ये बताया कि अगर आपको लिथोस्फीयर को डिस्क्राइब करना है तो आपको क्रस्ट यानी कि ज़मीन के ऊपरी हिस्से को, जिसे आप भूप्रटी बोलते हैं, भूप्रपटी और ऊपरी मेंटल, मेंटल के भी दो पार्ट होने चाहिए, है ना, मेंटल के भी दो पार्ट होंगे। तो ये वो वाला मेंटल जो होगा ये हो गया आपका अपर पार्ट और ये हो गया इनर पार्ट। तो इस हिसाब से अपर पार्ट ऑफ मेंटल और क्रस्ट का पार्ट ही लिथोस्फीयर की कैटेगरी में आता है। तो इसीलिए इसका सही आंसर डिफाइन करने के लिए बी है कि क्रस्ट का मैं बोल सकता हूँ निचला हिस्सा और मेंटल का ऊपरी हिस्सा जो होता है वो लिथोस्फीयर कहलाता है। इसी पे ही जीवन यापन चलता है मनुष्य का। ओके, क्वेश्चन नंबर 7 की बात करें, the magnitude of the earth is measured in. हालांकि धरती के अंदर से निकलने वाली तरंगों को साइंटिस्ट ने एक मेजर, जैसे आप कोई वेट तोलते हैं तो उसे आप केजी में लेते हैं, आपको अगर बिजली की यूनिट मापनी है तो आप उसे जूल में लेते हैं। ऐसे अर्थक्वेक जो होता है ना उसको हम एक तरीके से मापने वाले किसी यंत्र से मापते हैं। तो अगर उसको मापा जाता है, मेजर किया जाता है, तो सही मायने में उसे किस चीज़, किस स्केल के अंदर उसे मेजर किया जाता है। तो देख सकते हैं आप रिक्टर स्केल बोलते हैं इसे, एक तरीके का स्केल है। The scale measure the largest amplitude. देखो एम्पलीट्यूड जो होता है वो इसके प्रेशर होता है on the recording, but the magnitude scale measure different part of the earthquake. धरती के अंदर होने वाले जितने भी कंपन होते हैं उन सबको उसके हिस्से को मापने के लिए, उसके कंपन को मापने के लिए एक स्केल बनाया गया है जिसे आप रिक्टर स्केल के नाम से जानते हैं। इसमें अभी तक साइंटिस्ट ने हाईली फ्रीक्वेंसी 9 तक की यूनिट दी है, 9 रिक्टर स्केल बताया है। हालांकि 10 रिक्टर स्केल भी हो सकता है, लेकिन धरती पे आज तक इतना बड़ा केजी का, इतना बड़ा मैं बोल सकता हूँ प्रेशर का अर्थक्वेक कभी नहीं आया और I hope कभी आए भी ना। तो रिक्टर स्केल एक तरीके का स्केल है जिससे अर्थक्वेक को मेजर किया जाता है। ओके, तो इससे ही पता चलते हैं कि कितना अर्थक्वेक कितना ज़्यादा घातक था या कितना ज़्यादा हानिकारक था या कितने ज़्यादा प्रेशर से आया था। तो यानी कि अगर आप भी कभी आपके इलाके में आए और बताया जाए कि आपके इलाके में 4.2 रिक्टर स्केल के स्पीड से क्या कहते हैं भूकंप आया था, तो आपको पता चल जाए कि लगभग वो इतने किलोग्राम की स्पीड से आया होगा। ओके, तो ये जानना आपको ज़रूरी है। Question number 8, what is the thickness of the earth crust in the Himalayan region. देखो क्रस्ट वाला हिस्सा ना साइंटिस्ट बताते हैं कि 0 से 100 किलोमीटर के बीच में ऊपरी हिस्सा जो होता है वो क्रस्ट का होता है, लेकिन ये वेरी करता है। हिमालयन रीजन में अलग होगा, जहाँ पानी वाला इलाका होगा क्रस्ट का वहाँ पे उसकी थिकनेस अलग होगी। तो बस ये पूछा हुआ है कि पृथ्वी की भूप्रपट्टी, अगर भूप्रपट्टी that means crust वाला हिस्सा अगर कहीं है तो हिमालयन रीजन में उसकी मोटाई कितनी हो सकती है। बहुत जगह अलग अलग है, लेकिन मैक्सिमम जो देखा गया है कि इसकी शुरुआत 70 किलोमीटर तक हो सकती है। ऊपरी हिस्सा जो क्रस्ट का हो सकता है, ये वाला क्रस्ट का हिस्सा, यहाँ पे जो हिमालयन रीजन होगा वहाँ पे 70 किलोमीटर की गहराई तक ये क्रस्ट मिल सकता है, यानी कि उससे और नीचे भी जा सकता है, लेकिन 70 किलोमीटर इतना है कि हिमालयन रीजन में पाया ही जाता है। कहीं और जाओगे हिमालयन रीजन के अलावा जहाँ पे बहुत बड़े पहाड़ हैं, एवरेस्ट है नेपाल के इलाके में बताया, तो वहाँ तो और भी ज़्यादा बढ़ सकता है, लेकिन क्योंकि हिमालयन रीजन का क्वेश्चन था that is why crust को हम देख सकते हैं कि ये ऊपरी हिस्सा जो क्रस्ट का आपको पतला सा दिखाई दे रहा है, ये लगभग 70 किलोमीटर की गहराई तक भी हिमालयन रीजन के अंदर हमें क्रस्ट का हिस्सा ही देखने को मिलता है। उसके बाद तो मेंटल आएगा, लेकिन उसका ऊपरी मेंटल वाला पार्ट ही आएगा, है ना। तो इसीलिए हम क्रस्ट को इतने में देखते हैं हिमालयन रीजन में। तो इसका सही आंसर जो है वो सी है। क्वेश्चन नंबर अब 9 की बात कर लेते हैं। The upper portion of the mantle is known as. देखो मेंटल को अभी मैंने बताया कि मेंटल के दो हिस्से होते हैं, अपर और इनर। और अपर मेंटल और साथ में क्रस्ट का हिस्सा जब मिलता है वो लिथोस्फीयर कहलाता है। लेकिन मेंटल के अपर वाले पोर्शन को भी एक नाम दिया गया है साइंटिस्ट ने, ठीक है, तो उसे हम क्रस्ट बोलते हैं, ठीक है। तो अब the upper portion of the mantle is known as crust, यानी कि मेंटल को अगर मैं दो हिस्सों में बांटूं, यहाँ पे हो गया अपर, यहाँ पे हो गया इनर, तो अपर मेंटल के ऊपर वाले हिस्से को हम क्या बोलेंगे, क्रस्ट बोलेंगे। तो ये तो बहुत आसान है आपके लिए फाइंड आउट करना है ना, तो इसलिए इसका सही आंसर जो है वो सी है, सॉरी इसका सही आंसर बी है। मैं अभी क्रस्ट और उसके चक्कर में कंफ्यूज हो गया। क्वेश्चन नंबर 10 की बात करें, the inner of the earth can only understand by, यानी कि पृथ्वी के आंतरिक भाग को हम किस तरीके से या उसकी जानकारी किस तरीके से ले सकते हैं। एग्जामिनर कहना चाह रहा है डायरेक्ट सोर्स, डायरेक्ट सोर्स यानी कि धरती के अंदर होने वाली एक्टिविटी। दूसरा है इनडायरेक्ट सोर्स, इनडायरेक्ट सोर्स यानी कि धरती के ऊपर होने वाली एक्टिविटी, या दोनों ही बोल रखा है। हालांकि हम पृथ्वी के इंटीरियर पार्ट को, यानी कि अगर धरती पे भूकंप हो रहा है और उसकी एक्टिविटी ऊपरी हिस्से पे पड़ रही है, तो हम अपर और अंदर दोनों एक्टिविटी को अगर हम समझेंगे तो हम अर्थ की एक्टिविटी को या अर्थ के इनर पार्ट को बहुत अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। तो इसीलिए इसका सही आंसर जो होगा वो सी होगा। इससे हम डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों को समझेंगे। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं और आपको वीडियो अच्छी लगती है तो then subscribe ज़रूर करिएगा, ताकि आपको हमारे सारे चैप्टर के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहे। क्वेश्चन नंबर 11 की बात करें, what is approximate depth of mantle. देखो साइंटिस्ट के अनुसार मेंटल का पार्ट बहुत बड़ा है जो क्रस्ट के बाद आता है, और मेंटल के अंदर बहुत सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती है। लेकिन मेंटल को दो हिस्सों में बांटा हुआ है, अपर और इनर मेंटल। लेकिन आपको ये बताना है कि मेंटल की गहराई लगभग कितनी है। देखो क्रस्ट की गहराई भी अलग अलग मापी जा सकती है, वो जो हिमालयन रीजन है अलग है, जहाँ पर्वतों का रीजन होगा वहाँ अलग होगा। क्रस्ट के ऊपरी हिस्से को हम बोल सकते हैं मेंटल, और मेंटल के ऊपरी हिस्से को यानी कि अपर मेंटल और क्रस्ट, वो तो पूरी तरीके से लिथोस्फीयर का हिस्सा हो गया। लेकिन एग्जामिनर एग्जैक्टली बताना चाहते हैं कि मेंटल कितनी गहराई तक हो सकता है कि वो कोर को जाके टच हो जाएगा। तो इसका सही आंसर 29,000 किलोमीटर है। कहने का मतलब इतना गहरी पृथ्वी है, हम सोच भी नहीं सकते हैं। तो approximate 2900 kilometre below the crust, crust के नीचे is the mantle and the dense is hot layer and semi solid rock. Semi solid rock है अप्रॉक्सीमेट 2900 किलोमीटर की मोटाई की गहराई में, और इसके अंदर बहुत बड़ी मात्रा के अंदर आयरन है, मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, है ना। और इसीलिए इसका टेम्परेचर, इसका प्रेशर धरती के अंदर हमेशा बढ़ता ही रहता है। तो इसलिए इसका सही आंसर जो है वो बी है। क्वेश्चन नंबर 12 की बात कर ले, the upper portion of the mantle is the call, यानी कि मेंटल के ऊपरी हिस्से को तो हमें पता है कि हम क्या बोलते हैं, क्रस्ट बोलते हैं, लेकिन साथ में मेंटल के दो हिस्सों को डिवाइड किया गया है। तो ऊपरी हिस्सा जो मेंटल का होता है उसे दूसरे नामों से भी जाना जाता है, जिसे आप क्या बोलते हैं, एथनोस्फेयर, जिसे आप दुर्बलता मंडल बोलते हैं। तो आपको समझना होगा कि what is upper mantle called. The crust and the upper layer of the mantle together make a zone of rigid area. आप देख सकते हो यहाँ पे ये आउटर कोर और इनर कोर हो गया। अगर हम मेंटल को दो हिस्सों में बांटेंगे तो ये हो गया हमारा आउटर मेंटल, है ना, बाहर का मेंटल, और ये इनर मेंटल हो गया, इनर मेंटल हो गया। तो इसके हिसाब से जो ये आउटर मेंटल वाला हिस्सा है इसको एथनोस्फेयर की कैटेगरी में बनाया गया है साइंटिस्ट के द्वारा, ठीक है। अब the asthenosphere is the part of mantle that flow and move the plate of the earth, और इसी के बीच में ये मूव्स होते रहते हैं, ठीक है। और इसकी मेंटल की गहराई हमने देख ली थी कि लगभग 2900 किलोमीटर तक भी इसकी गहराई हमें देखने को मिलती है। तो इसका सही आंसर बी है। क्वेश्चन नंबर 13 की बात कर लेते हैं, what is the thickness of the crust. Crust की अब थिकनेस कितनी है, अलग अलग बताई गई थी। हिमालयन रीजन में मैंने बता दी थी कि इतनी हो सकती है मिनिमम के हिसाब से, लेकिन क्रस्ट की भी थिकनेस बताई गई है अलग अलग जगहों पे अलग अलग वेरी करती है ये। तो बताया गया साइंटिस्ट के अनुसार कि 10 किलोमीटर से 200 किलोमीटर की थिकनेस हम क्रस्ट की देख सकते हैं। मैंने 100 बताई थी, लेकिन 100 से ज़्यादा भी है ये, कि यहाँ पे हम सी लेवल पे अलग देख लेते हैं, दूसरे लेवल पे अलग देख लेते हैं। तो इस हिसाब से ये जो गहराई बताई गई है ये अलग अलग लेवल्स पे बताई गई है कि 10 किलोमीटर से 200 किलोमीटर तो मिनिमम हमें देखने को मिलती है क्रस्ट की गहराई ही गहराई। तो इस हिसाब से इसका आंसर जो है वो ए है। क्वेश्चन नंबर 14, वॉल्केनोज are, ज्वालामुखी होते क्या हैं असल में, तो वो उसका फायदा क्या होता है, मतलब ज्वालामुखी होते क्या है, indirect source of information about the earth, ये इनडायरेक्ट सोर्स होते हैं जिससे हमें धरती की गतिविधियों के बारे में पता चलता है, या ये डायरेक्ट सोर्स होते हैं या कोई सोर्स होते ही नहीं इंफॉर्मेशन के, है ना। ये पृथ्वी के तापमान पता लगाने के अच्छे स्रोत होते हैं। सही मायने में वोल्केनो से ही हमें पता चलता है कि धरती की एक्टिविटी में क्या हो रहा है, इसलिए डायरेक्ट सोर्स होते हैं। इसलिए इसका आंसर जो है वो बी है। इसके बारे में हमने पहले भी डिस्कशन कर लिया था, पहले पिछले वाले क्वेश्चन में। ये डायरेक्ट सोर्स हो सकते हैं, इससे हमें टेम्परेचर का नहीं पता चलता धरती के अंदर क्या टेम्परेचर है या धरती के ऊपर क्या टेम्परेचर होगा, लेकिन ये डायरेक्ट सोर्स हो सकते हैं जिससे हमें पता चलता है कि धरती के इनर पार्ट में क्या एक्टिविटियाँ चल रही है। क्वेश्चन नंबर 15 की बात कर ले, earthquake waves are recorded on the, यानी कि भूकंप की तरंगे किस प्रकार दर्ज की जाती है। तो देखो आपको पता चल गया होगा कि रिक्टर स्केल से दर्ज करी जाती है, इतने इतने क्या कहते हैं स्केल पे से दर्ज किया जाता है। मैक्सिमम 10 है, लेकिन अभी तक साइंटिस्ट ने 9 ही बताए हैं कि इतना हाईएस्ट रिक्टर स्केल हो सकता है, इससे ज़्यादा कभी नहीं हो सकता।
लेकिन अगर ये नापा जाता है तो किस हिसाब से नापा जाता है, ठीक है। इसको हिंदी में हम भूकंप सूचक यंत्र बोलते हैं और इंग्लिश में इसे सिस्मोग्राफ बोलते हैं। देख सकते हैं आप, इससे अर्थ के बारे में पता चलता है कि हाँ कितनी तेज़ी से ये अर्थक्वेक आया है। एक तरीके का यंत्र बनाया गया है साइंटिस्ट के द्वारा। हाँ, इसको बनाया किसने है, who found this, आप कमेंट ज़रूर करिएगा क्योंकि पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ये ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि धरती के इनर पार्ट में क्या एक्टिविटी हो रही है वो सिस्मोग्राफ यंत्र के द्वारा ही पता चलता है। अब इसको बनाया किसने है वो फाइंड आउट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो हमारी ज्योग्राफी की वीडियो देख रहे हैं बड़े सिंसियरली से, मुझे पता है वो ज़रूर कमेंट करेंगे और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका, दिल से धन्यवाद है। उसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की। Fast moving waves which reach the earth earliest are called. देखो ऐसी कौन सी वेव्स है जो धरती पे सबसे पहले और बहुत तेज़ी से पहुंचती है तरंगे, उन वेव्स को कहा क्या जाता है? तो ये बहुत ही इजी है, पी वेव्स कहा जाता है क्योंकि ये प्राइमरी वेव्स है और ये बॉडी वेव्स का ही पार्ट है। इसको हमने पहले भी डिस्कस कर लिया है, लेकिन आपको ये क्वेश्चन नहीं पता था। पी तरंगे सबसे पहली पहुंचने वाली तरंगों में से एक है जो धरती के सरफेस यानी कि क्रस्ट के हिस्से में सबसे पहले पहुंचती है। क्वेश्चन नंबर 17 की बात कर ले, Core is made of which mantle. तो क्रस्ट के नीचे वाला हिस्सा मेंटल होता है, ये अभी आपने देख लिया, ठीक है, मेंटल होता है, और मेंटल के नीचे वाला हिस्सा जो होता है वो कोर होता है। असल में कोर भी दो टाइप के होते हैं, जिसे आप आउटर बोल सकते हैं और उसे इनर भी बोल सकते हैं। असल में पूछा यह गया है कि आपसे कि आउटर के अंदर अगर कुछ चीज़ पाई जाती है तो आउटर के अंदर पाया क्या जाता है। हमने मेंटल तो देख लिया कि मेंटल के अंदर बहुत सारी चीज़ें पाई जाती है। अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो आप पीछे वीडियो को रिवाइज कर सकते हैं, वहाँ से देख सकते हैं। लेकिन अगर आपने देखा है तो आपने कोर नहीं देखा है। कोर के अंदर असल में सबसे ज़्यादा पाया क्या जाता है, तो आपको सही मायने में दिखेगा कि वहाँ पे निकल और मैग्नीशियम सबसे ज़्यादा पाया जाता है। और पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि निकल और मैग्नीशियम हमारे लिए एक इम्पॉर्टेंट धातुओं में से, एलिमेंट्स में से हो सकते हैं, इसीलिए ये पार्ट जो है बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें, जो बंदा स्टडी करता है सिस्मोग्राफिक वेव्स के बारे में वो असल में प्रोवाइड क्या करवाते हैं, है ना। तो वो असल में a complete picture of layered inner, वो दिखाने की कोशिश करते हैं कि संपूर्ण क्षेत्र की धरती के परतों में क्या चल रहा है, या वो मौसम की जानकारी देते हैं, ये जलवायु अध्ययन करने में हमारी मदद कराते हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो बहुत ही ईजी है, जो सिस्मोग्राफिक यंत्र का स्टडी कर रहा है या तरंगों की स्टडी कर रहा है वो पूरी तरीके से कंप्लीट पिक्चर देता है कि इनर पार्ट में क्या हो रहा है पृथ्वी के, इसीलिए इसका आंसर जो है वो ए है।
अब क्वेश्चन नंबर 19 की बात कर लेते हैं, जहां से the place where the energy of the earthquake is originate, क्योंकि S wave, P waves, body wave, surface wave अगर कहीं से भी निकल रही है एनर्जी उसकी, तो उसे कहते क्या हैं अर्थक्वेक के अंदर? तो hypocentre, head point, centre of atomic energy या नन ऑफ the following. इसका सही आंसर हाइपोसेंटर है। अब बच्चों को एपीसेंटर और हाइपोसेंटर में बहुत बड़ी दिक्कत होती है। इसका सही आंसर ए है और मैंने पिक्चर के अकॉर्डिंग बता रखा है कि भाई हाइपोसेंटर फोकस है, यहाँ पे मान लीजिए कि हीट हुआ और यहाँ पे भूकंप का स्रोत स्टार्ट हुआ। हाइपोसेंटर से बिल्कुल ऊपरी हिस्से पे जहाँ पे ये पॉइंट बनता है उसे एपीसेंटर बोला जाता है। तो ये हाइपोसेंटर और एपीसेंटर दोनों में डिफरेंस है, आप कभी दोनों को एक नहीं कर सकते हैं, ठीक है, इसलिए इसका सही आंसर जो है वो ए है। क्वेश्चन नंबर 20 और लास्ट बात कर लेते हैं, what is the density of the rock between the adjoining line of mantle and the core, यानी कि मेंटल और कोर के बीच में जो लाइन एडजॉइंड हो रही है, जुड़ रही है, समवर्ती रेखा बन रही है, उनके बीच में जो चट्टानें होती हैं उनका घनत्व या डेंसिटी कितनी पाई जाती है। बहुत टाइम के बाद ये क्वेश्चन मैंने ढूंढा और बहुत इंपॉर्टेंट था ये क्वेश्चन। तो ये पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे पता है बहुत से लोगों को नहीं पता होगा, लेकिन इसका सही आंसर 5 ग्राम पर स्क्वायर सेंटीमीटर की डेंसिटी होती है। अब इनके बीच में जितनी भी दूरी होगी मेंटल और कोर के बीच में, अगर मान लीजिए कि अगर हम दूरी देख के चले या स्पर्श देख के चले, अगर वो 1 किलोमीटर या 1 से 10 किलोमीटर के बीच में भी अगर इनके बीच की टचिंग पॉइंट को अगर हम देख लें तो आप उसे 5 ग्राम पर स्क्वायर सेंटीमीटर के हिसाब से यहाँ की डेंसिटी का यानी कि घनत्व का पता कर सकते हैं। तो ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में से एक था, इसका सही आंसर बी है। I hope you got so much information from this video. अगर आपको हमारा काम अच्छा लगता है तो वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और साथ में चैनल को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा और साथ में भाई हमारे बेल के आइकन को प्रेस करिए ताकि चैनल की सारी अपडेट्स आपको मिलती रहे। This is it in this video.
तो लास्ट में दोस्तों, अगर आप वीडियो को देख रहे हैं और Epaathshaala चैनल के आप सब्सक्राइबर हैं या नए सब्सक्राइबर हैं तो Epaathshaala की टीम से आप सभी को यही रिक्वेस्ट है कि आप इन सभी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कोशिश करें कि आप दूसरों को शेयर करवाने के लिए बोलें, क्योंकि आप जितना वीडियो को शेयर करेंगे उतना ही हम और लोगों की मदद कर पाएंगे, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया जब ही बढ़ेगा इंडिया। तो वीडियो के लास्ट में वीडियो को एंड तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।